सो हमारे एक सब्सक्राइबर ने हमसे पूछा था कि how can we delete our own views, यानी कि हम अपने ही द्वारा देखे गए व्यूज़ को कैसे हटा सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए मैं अपने YouTube channel पर किसी भी तरह की कोई भी वीडियो अपलोड करता हूं। वीडियो अपलोड करने के बाद मैं उसको खुद से ही देखता हूं, यानी अपनी वीडियो पर मैं खुद से ही देखता हूं, जिसकी वजह से मेरी वीडियोस पर कुछ व्यूज़ आ जाते हैं। अब यहाँ पर मैं उन व्यूज़ को अपनी YouTube video से कैसे डिलीट कर सकता हूँ, इससे रिलेटेड मुझे काफ़ी सारे सवाल आते हैं आप में से काफ़ी सारे लोगों के। सो आज की इस वीडियो में मैं बेसिकली इसी बारे में बात करने वाला हूँ कि आप अपनी ही वीडियो पर देखे जाने वाले व्यूज़ को अपनी YouTube video से कैसे हटा सकते हैं, इसके क्या तरीके हैं, यदि आप अपनी YouTube videos को देखते हैं तो उससे आपको क्या क्या लॉसेस हो सकते हैं, इसका आपकी YouTube video पर या आपकी YouTube channel पर क्या इफेक्ट पड़ता है, सारी चीज़ें इस वीडियो में आप सभी को समझाने वाला हूँ। दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा काम की होने वाली है। और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दीजिए। सो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है रिको, आप देख रहे हैं TechRiko. सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे ज़रूर होंगे जो कि अपनी YouTube video को अपलोड करने के बाद काफ़ी सारे रीजंस की वजह से उसे ज़रूर से देखते होंगे। अब चाहे यहाँ पर आपको अपनी YouTube video की वीडियो क्वालिटी चेक करनी हो, ऑडियो क्वालिटी चेक करनी हो, या फिर आपको अपनी वीडियो में अच्छी तरह से देखना हो कि आपने उसे किस तरह से एडिट किया है, सही से आपकी वीडियो एडिट हुई है या नहीं हुई है, किसी भी तरीके से यदि आपको अपनी YouTube video को अपलोड होने के बाद यदि आपको चेक करना है कि वह किस तरह से रेडी हुई है, तो इसके लिए आपके पास एक ही तरीका बचता है कि आप अपनी YouTube videos को खुद से देखें। लेकिन यहाँ पर आप अपनी YouTube video को अपलोड करने के बाद जितनी भी बार आप उसे देखते हैं, हर बार उसमें जो व्यूज़ काउंट है वो यहाँ पर ऐड होता जाता है। तो अब यहाँ पर आप में से काफ़ी सारे लोग को ये भी लगता होगा कि क्या ये सही है, गलत है, हम अपनी वीडियो को बहुत बार देख लेते हैं तो उन व्यूज़ काउंट को डिलीट कैसे किया जाए। तो सबसे पहले तो बात करते हैं कि अगर आप अपनी YouTube videos को खुद ही देखते हैं तो इसका आपकी YouTube video या फिर आपकी YouTube channel पर क्या फ़र्क पड़ेगा। तो यहाँ पर आपको उस वीडियो में या फिर उस वीडियो से आपके YouTube channel पर किसी भी तरह की कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है। जिस तरह अदर लोग आपकी वीडियो को देखेंगे तो उनका व्यूज़ काउंट होता है, इसी तरह यदि आप खुद भी अपनी वीडियो को देखते हैं तो यहाँ पर आपका जो व्यूज़ है वो भी आपकी YouTube video पर काउंट होता है। लेकिन हाँ, यदि आप एक नए क्रिएटर हैं और अभी आप जो भी वीडियोस को अपलोड करते हैं उस पर खुद से ऑर्गेनिकली उस पर व्यूज़ नहीं आते हैं और यहाँ पर अगर आप बार बार अपनी ही वीडियो को देखते हैं तो इससे SEO related या यहाँ पर YouTube के जो अदर फीचर्स होते हैं वो यहाँ पर थोड़ा बहुत इफेक्ट हो सकते हैं, इसका गलत प्रभाव पड़ सकता है। इसके अलावा आपके YouTube channel पर इसका कोई भी और अदर नेगेटिव इफेक्ट नहीं पड़ेगा कि अगर आप अपनी YouTube video को देखते हैं तो आपकी वीडियो डिलीट हो जाएगी या आपका चैनल सस्पेंड हो जाएगा, ऐसा यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। हाँ, यदि आप आफ्टर मोनेटाइजेशन अपनी YouTube videos को देखते हैं तब वहाँ पर आपको प्रॉब्लम होती है। उस केस में जब आपकी वीडियो पर चलने वाला ऐड यदि आप खुद से ही देख लेते हैं तो यहाँ पर ये इनवैलिड एक्टिविटी में आ जाता है और यहाँ पर आपके एडसेंस डिसेबल होने का खतरा रहता है। अब यहाँ पर दोस्तों अगर हम बात करें कि आप अपनी YouTube videos से व्यूज़ को कैसे डिलीट कर सकते हैं, तो देखिए बाय डिफ़ॉल्ट हमें अपने YouTube channel पर कोई भी ऐसा ऑप्शन नहीं मिलता है जिससे हम अपनी वीडियो पर आए हुए किसी भी तरह के किसी भी व्यूज़ को हटा सके। यदि हमारी YouTube video publish है, उसको किसी ने देखा है और उसका व्यूज़ यदि एक बार काउंट हो गया है तो हम अपनी वीडियो को कुछ भी कर लें, उस पर जो व्यूज़ काउंट है वो यहाँ पर हटने वाला नहीं है। तो अगर आप अपनी YouTube video से अपने या किसी के भी व्यूज़ हटाना चाहते हैं तो इसका एक ही तरीका है कि आप अपनी YouTube video को ही डिलीट कर दें। केवल और केवल YouTube video को डिलीट करके ही आप उस वीडियो पर आए व्यूज़ को हटा सकते हैं। दोस्तों वीडियो कैसा लगा मुझे जरूर बताएं, अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दीजिए। सो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।